हेलो गाइस, और ये वीडियो हमारे desktop assistant series का पहला वीडियो होगा जिसमें हम लोग टेक्स्ट टू स्पीच सीखेंगे python की मदद से। मैं इस सीरीज़ में आपको Jarvis desktop assistant बनाना सिखाऊंगा, जिसका मैंने एक इंट्रोडक्शन वीडियो अपने चैनल पर डाल के रखा हुआ है, आप उसे जाके वहां से देख सकते हैं। तो इस सीरीज़ में हम लोग एक एक करके पूरे हमारे Jarvis desktop assistant assistant को बनाना सीखेंगे। ये series four to five videos में ख़त्म हो जाएगी, जिसमें हम लोग अच्छे से एंड टू एंड Jarvis को बनाना सीखेंगे। तो सबसे पहले Jarvis को बनाने से पहले आपको अपने न्यू फोल्डर एक बना लेना है, न्यू फोल्डर, और उसका नाम रख सकते हैं अपने हिसाब से। मैं इसका नाम रखूँगा desktop assistant. Desktop assistant मैंने एक फोल्डर का नाम रख लिया। इसके अंदर मैं जाके ओपन विथ कोड पे क्लिक करूँगा और मेरा विजुअल स्टूडियो कोड खुल जाएगा। आपका भी विजुअल स्टूडियो कोड खुल जाना चाहिए। और <clears throat> आपको अगर विजुअल स्टूडियो कोड इंस्टॉल करना सीखना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, उससे आप विजुअल स्टूडियो कोड इंस्टॉल कर सकते हैं। और python इंस्टॉल करने के लिए बस आपको अपने ब्राउज़र पे जाके इंस्टॉल python सर्च मार के इंस्टॉल कर लेना। और विजुअल स्टूडियो कोड का इंस्टॉलेशन मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे के रखा है, कैसे इंस्टॉल करते हैं उस पर एक वीडियो है, आप वहाँ से देख सकते हैं। विजुअल स्टूडियो कोड खुल जाने के बाद आपको एक न्यू फाइल बनाना है और वहाँ जाके एक फ़ोल्डर लिख देना है। जैसे मैंने लिख दिया main dot P Y, main dot P Y नाम का मैंने लिख दिया। पी वाई एक python एक्सटेंशन है, मैंने इसके नाम का एक फ़ोल्डर बना लिया। एक नया file main dot P Y बना लेने के बाद आपको यहाँ क्लिक करना है एक्सटेंशंस नाम पे, और यहाँ आपको यहाँ सर्च करके लिख लेना है python और एंटर। python डालने के बाद आपको ये पहला माइक्रोसॉफ्ट का लिंक खुलेगा और यहाँ मेरा अनइंस्टॉल आ रहा है, आप इंस्टॉल आएगा क्योंकि मेरे में इंस्टॉल्ड है, तो आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं क्लिक करके। और python यहाँ फिर लिख देने के बाद आपको यहाँ लिखना है कोड रनर, कोड रनर और एंटर, तो खुल जा और कोड रनर आ गया। और ये जो पहला आपको साइट खुला है यहाँ से आपको क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना है। मेरे में इंस्टॉल दिखा रहा है क्योंकि मेरे में पहले से इंस्टॉल्ड है। और फिर आपको ये करने के बाद आपको फिर आपके ये हो जाने के बाद आपको टर्मिनल पे जाना है और यहाँ न्यू टर्मिनल पे क्लिक करना है। न्यू टर्मिनल के खुल जाने के बाद आपको वहाँ लिखना है pip install pyttsx3। pyttsx3 एक python मॉड्यूल है जो कि मेरे में पहले से इंस्टॉल्ड है, इसलिए मेरे में आया आ रहा है कि रिक्वायरमेंट सेटिस्फाइड, आप में इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। pyttsx3 से ही हम लोग टेक्स्ट को स्पीच में कन्वर्ट करने वाले हैं इस वीडियो में। तो सबसे पहले आपको अब अपनी पहली लाइन लिखना है इंपोर्ट और pyttsx3, pyttsx3 ये लिख देने के बाद आपके अब जो फुल आप जो प्रोजेक्ट बनाए इसमें pyttsx3 module आ चुका है। फिर आपको लिखना है इंजन, इंजन इक्वल्स टू, एक मिनट ये क्या हो गया, फिर आपको यहाँ लिख import pyttsx3, फिर आपको यहाँ लिख देना है engine is equals to pyttsx3 dot init ये लिख देने के बाद आपको अगले लाइन पे जाना है और लिखना है engine dot c engine dot c और आपको जो बुलवाना है, जैसे मैंने लिख दिया hi this is Aishwarya Jai Singh Aishwarya Jai Singh और फिर मैं अगली लाइन पे आ गया और यहाँ लिखूँगा engine dot run and wait engine dot run and wait में आप देख सकते हैं कि डब्लू कैपिटल है आर स्मॉल है ए कैपिटल है, आपको भी ऐसे ही लिखना है। और मैं तो ये बोल रहा हूँ कि आप जब रन एंड वेट लिखने जाएंगे तो ये विजुअल स्टूडियो कोड ही आपको बता देगा, अगर आप जो जो मैंने स्टेप अभी बताया उससे चलेंगे तो। और फिर आप इसे एक बार रन करके देखेंगे और run Python file in terminal मैंने कर दिया तो रन हुआ। एक और बार रन करके देखते हैं, नहीं कुछ गड़बड़ है, कुछ गड़बड़ आ रही है तो देखते हैं। pyttsx3 dot init hi Aishwarya Singh सही। अच्छा, आपको ये engine dot run and wait के बाद ये जो ब्रैकेट्स है ये लगाना ज़रूरी है, तो आपको लगा देना है और कंट्रोल एस करके जहाँ जहाँ मैंने ब्रैकेट लगाया आपको लगा देना है, इनिट के बाद भी, रन एंड वेट के बाद भी, और python फाइल को रन कर देना है आपने।
Hi, this is Aishwarya Jai Singh.
You can listen that. आपने ये सुना होगा कि इसने अब बोल दिया है। तो अब हम लोग इसे, इसे हम लोग मेल वॉइस भी दे सकते हैं और इसे हम लोग एक फंक्शन के अंदर भी डाल सकते हैं कि इतना ज़्यादा कोड ना लिखना पड़ेगा। उसके लिए बस आपको यहाँ जाना है और यहाँ डेफ लिख देना। डेफ, डेफ मतलब आप डिफाइन कर रहे हैं फंक्शन, और डिफाइन के बाद आप लिख देंगे speak, S P E A K, speak. Speak हम लोग ने एक फंक्शन लिया है और यहाँ ब्रैकेट में लिख के एक्स नाम दे देना है और यहाँ मैंने दे दिया ये। फिर आपको क्या करना है, इसे ऐसे आपने सेलेक्ट कर लिया और टैब दबाना है। टैब, टैब के बाद ये उतने स्पेस आगे हट जाएगा। अगर आप टैब नहीं दबाना चाहते हैं तो आप एंटर करके डायरेक्ट ऐसे भी आ सकते हैं, लेकिन मैंने बता दिया टैब दबा सकते हैं। फिर अब ये क्या हुआ, हम लोग की इतनी लाइन ऑफ कोड लिखने का क्या फ़ायदा हुआ। अब आपको इतनी लाइन नहीं लिखने की ज़रूरत है, अब आपको बस ये लिखने की ज़रूरत है, जैसे स्पीक, फिर मैंने यहाँ लिखा सब्सक्राइब माय चैनल, मैंने ये लिख दिया और कंट्रोल एस किया, कंट्रोल एस से सेव हुआ और मैंने run Python file in terminal.
Hi, this is Aishwarya Jai Singh.
अच्छा, ये बोला नहीं स्पीक, ओ हमें ये लिख देने के बाद, ये अभी इसलिए नहीं बोला क्योंकि हमने यहाँ दिया नहीं था। हमने यहाँ एक्स जो डिफाइन किया है, ये जो एक्स फंक्शन डिफाइन किया है, हमें यहाँ भी एक्स डालना पड़ेगा। ब्रैकेट लगाया और इसके अंदर लिख दिए एक्स, तो डिफाइन हो गया। अब और कंट्रोल एस करेंगे। अब रन करके देखते हैं, अब तो रन करना चाहिए।
Subscribe my channel.
You can see that कि इसने सब्सक्राइब माय चैनल कह चुका है और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए। अब हम लोग देखेंगे कि ये अपनी वॉइस कैसे चेंज करता है। तो वॉइस चेंज करने के लिए आपको, मैं आपको लिखवा भी सकता हूँ, लेकिन आपके लिए और आसानी होगी कि आप अपना ब्राउज़र खोलें और उसमें लिखें pyttsx3 और एंटर मार दें। pyttsx3 एंटर मारने के बाद आपको एक पहली वेबसाइट आएगी, आपको उस पर क्लिक कर देना है। ये pyttsx3 की वेबसाइट है और यहाँ दिख रहे हैं, यहाँ से रेट से आप रेट चेंज कर सकते हैं। मुझे जैसे वॉइस चेंज करना है तो मैंने यहाँ से यहाँ तक कॉपी कर लिया, कंट्रोल सी, और यहाँ आके पेस्ट कर दिया। जैसे इसके बाद रन वेट के बाद कंट्रोल वी, एक मिनट, हाँ यहाँ मैंने पेस्ट कर दिया, नहीं यहाँ हम लोग ने गलत जगह पेस्ट किया है, यहाँ से हम लोग काटेंगे और यहाँ पेस्ट कर देंगे, कंट्रोल वी, हमने यहाँ पेस्ट कर दिया। ये सब लाइंस आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो ये सब लाइंस आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस इतना लिखना है voices is equal to engine dot get property voices और engine dot set property voice is equal to voices. हम लोग पहले ये वन देखते हैं, आप चेक करते हैं एक बार, run python file।
Subscribe my channel.
आपने देखा कि ये इसने अभी मेल वॉइस में बोला, और अगर हम लोग इसे ज़ीरो कर देते हैं और फिर सेव करके एंटर मारते हैं तो फिर देखते हैं क्या होता है।
Subscribe my channel.
ये इसने अभी फीमेल में ही बोल दिया। हम लोग के कंप्यूटर में वैसे दो वॉइस होती है, आप और भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस पर वीडियो बनाऊं तो मैं बना सकता हूं। जैसे मैं दिखाता हूँ, मेरे कंप्यूटर में मैंने वॉइसेस ऐड करके रखी है। जैसे मैंने टू दबाया और कंट्रोल एस किया और अब एंटर मारा,
Subscribe my channel.
है ना, थ्री दबाया, कंट्रोल एस और अब रन किया,
Subscribe my channel.
four, control S, run Python file. तो फोर पे आई थिंक ये चलेगा नहीं, क्योंकि चार वॉइसेस नहीं एडेड है मेरे में, मतलब पांच वॉइसेस नहीं एडेड है, चार ही एडेड है, ज़ीरो वन टू थ्री और four, zero one two three, four नहीं एडेड है। जैसे मैंने थ्री पे चलाया, कंट्रोल एस, देखिए आपने इसने एरर मार दिया कि चौथी वॉइस एडेड ही नहीं है, और मैंने थ्री चलाया और एंटर मारा, run Python file and terminal, तो देखा आपने थ्री पे एंटर मार दिया।
Subscribe my channel.
अगर आपको सीखना है, आप में बस ज़ीरो और वन काम करेगा, ज़ीरो और वन वॉइसेस, ज़ीरो और वन वॉइसेस। तो अगर आपको मेल चाहिए हो तो वन, फीमेल चाहिए हो तो ज़ीरो। अगर आपको वॉइसेस ऐड करना सीखना है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं उसे वीडियो बना दूंगा। तो मैंने वन वॉइस को लेके चलाया है और मैंने अब इसका फंक्शन डाल दिया है। अब आपको इतना लिखने की ज़रूरत नहीं है, बस सीधे ये लिख सकते हैं, जैसे स्पीक, बस आपको स्पीक लिखना है और डालना है और लिख देना है लाइक this video, video और कंट्रोल एस।
और run Python file in terminal.
Subscribe my channel. Like this video.
तो आपने देखा कि मैंने कितने अच्छे से अपने टेक्स्ट को स्पीच में कन्वर्ट करवा दिया। अगले वीडियो में, इस सीरीज़ का जो अगला वीडियो आएगा शायद वो संडे या थर्सडे को अपलोड होगा, तो उसमें हम लोग सीखेंगे कि हम लोग कैसे, जो हम लोग बोले वो कैसे हम लोग का Jarvis सुन सकता है। जैसे आपने कुछ बोला hello this is Aishwarya Jai Singh, तो वो वहाँ लिख दे hello this is Aishwarya Jai Singh, और वो उस पर हमें कमांड दे, मतलब वो हमारी कमांड सुने और उस पर रिएक्ट करे। तो वो हम लोग असली अगले वीडियो में सीखने वाले हैं। ये प्लेलिस्ट गुमे ना, इसके लिए इस प्लेलिस्ट को सेव कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और मिलते हैं अगले वीडियो में।